Hello students, CLASS 7। आज हम चैप्टर थर्ड का क्वेश्चन आंसर करेंगे। प्रीवियस क्वेश्चन आंसर अपलोडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे, आप देख सकते हैं। ठीक है, थर्ड चैप्टर हम लोग साउथर्न किंगडम के बारे में पढ़ रहे थे, जो दक्षिण भारत में जो साम्राज्य हुए उनके बारे में हमने पढ़ा था, उसी का क्वेश्चन आंसर है। क्वेश्चन नंबर वन है, name three kingdoms that were mention in Ashoka's edict. जो अशोक के एडिक्ट थे उनमें किन तीन साम्राज्य का उल्लेख है उसके बारे में बताना है। ठीक है, आंसर देखते हैं। First number, Ashoka's edict mention three main kingdoms. तीन मेन साम्राज्य का उसमें उल्लेख है, चेरास, चोलास एंड पांड्यास। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन वन का आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Where were the rock cut temples built. कहाँ पर रॉक कट यानी कि चट्टानों को काट के टेम्पल्स बनाई गई है, मंदिरें बनाई गई है, वो कहाँ पे है? आंसर देखते हैं। The rock cut temples were built at Mahabalipuram and Kailasnath in the in the eighth century. तो जो रॉक कट टेम्पल है वो महाबलीपुरम में बनाया गया है, कैलाशनाथ में बनाया गया है आठवीं सदी में। ठीक है, third question, describe the economic condition of the people in the southern state during medieval period. यानी मध्यकालीन समय में जो लोगों का इकोनॉमिक कंडीशन यानी आर्थिक स्थिति थी वो कैसी थी दक्षिण भारत में। आंसर देखते हैं। The condition of the people in the southern state during medieval period was good. जो उनकी आर्थिक स्थिति थी वो अच्छी थी। Agriculture, trade and weaving were the chief occupation of the people. और जो खेती था, व्यापार था, बुनाई था, वो मुख्य व्यवसाय था लोगों का। ठीक है, यानी कि उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशन थी पैसे के रूप में या जिसे आर्थिक स्थिति कहते हैं वो काफ़ी अच्छी थी लोगों के। ठीक है, फोर नंबर पढ़ते हैं। What do you know about education system during medieval period in the southern India. यानी दक्षिण भारत में जो एजुकेशन सिस्टम था वो कैसा था, एजुकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। Four number, the education system during medieval period in the southern India was good.
जो पढ़ाई की व्यवस्था थी वो काफ़ी अच्छी थी। The temples of South India were not only the place of worship, और जो मंदिर बनाए गए थे दक्षिण भारत में वो सिर्फ पूजा स्थल नहीं थे, सिर्फ पूजा का कार्य वहाँ नहीं होता था, but also important centre of culture, administration and education. वहाँ पे कल्चर, एडमिनिस्ट्रेशन एंड एजुकेशन का कार्य भी होता था। Each temples had an attached mutt. और हर मंदिर में एक मठ होते थे जो कि मंदिर से अटैच होता था, विच प्रोवाइड फ्री एजुकेशन, जो लोगों को मुफ्त में शिक्षा देता था, बोर्डिंग, रहने की जगह देता था, and lodging to the students. ठीक है, आंसर ये लिख देंगे। अब फाइव नंबर देखते हैं। Mention the main achievement of Raja Raja the great. Raja Raja first के बारे में हमने पढ़ा था, चोला के राजा थे, उनके बारे में उनका मेन अचीवमेंट क्या था बताना है। पांच नंबर देखते हैं। The Chola empire rose as the supreme power under the greatest Chola king Raja Raja first. जो चोला एम्पायर था, चोला साम्राज्य था, वो राजा राजा फर्स्ट के अंडर में एक सुप्रीम पावर बना। He pursued a policy of conquest for 14 years and conquered the Chalukya kingdom of Vengi and captured Kerala and Madurai. उन्होंने एक नीति अपनाई चौदह साल का और उन्होंने चालुक्य साम्राज्य को हराया और वेंगी और केरला पे कैप्चर किया और मदुरई में। He also built the famous temple Rajeshwar at Tanjore. उन्होंने एक बहुत ही फेमस टेम्पल है राजेश्वर में, उसे बनाया। The walls of the temple depict his conquest, और जो मंदिर की जो दीवारें हैं उनके विजय गाथा को दर्शाती है। ठीक है, छह नंबर देखते हैं। Which was the main religion followed in southern kingdom. जो दक्षिण भारत के साम्राज्य थे, किंगडम थे, वो किस धर्म को मानते थे, फॉलो करते थे? देखते हैं छह number. Hinduism was the most popular religion followed in southern kingdom. तो हिंदू धर्म जो था वो सबसे लोकप्रिय धर्म था जो कि दक्षिण किंगडम्स फॉलो करते थे। ठीक है, seven number, explain the administration system of Chola empire. Chola empire का एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कैसा था? एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम यानी प्रशासनिक व्यवस्था, कैसे राजा राज करते थे वहां पे, कैसे रूल करते थे। सेवन नंबर देखते हैं। In Chola empire the king was the head of the state. जो राजा होते थे वो अपने राज्य के प्रमुख होते थे। His office was hereditary hereditary यानी कि जो उनका कार्यालय होता था वो हेरिडेटरी होता था, यानी वंशानुगत, यानी उनके बाद जो उनका वंश होते थे, जो उनके बेटे होते थे, वो उस राज्य के राजा बनते थे। His prime duty was protect the people from internal disturbance and external attack. और उनका जो मुख्य कार्य होता था वो होता था अपने राज्य के लोगों को इंटरनल डिस्टर्बेंस यानी आंतरिक जो परेशानी है, जो उनके राज्य में जो परेशानी है उससे छुटकारा देना, एंड एक्सटर्नल अटैक, और जो बाहरी शक्तियां उन पर अटैक करती थी उससे लोगों को बचाना। The king ran the administration with the help of the ministers. और जो राजा थे वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते थे मदद से, किसकी मदद से? मिनिस्टर्स की मदद से। उन्होंने कई मंत्री मंत्री रखे हुए थे जो उनके काम को देखते थे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं eight number, explain the art and architecture of the Chola empire. जो चोला साम्राज्य था उसके कला और भवन निर्माण कैसा था उसे एक्सप्लेन करना है। Eight number, the rulers of the Chola kingdoms were not only great warriors but also great patrons of art and architecture. जो रूलर्स थे चोला किंगडम के वो सिर्फ महान योद्धा नहीं थे बल्कि वो आर्ट और आर्किटेक्चर यानी कला के बहुत बड़े प्रेमी थे, पैट्रॉन्स थे। They built a number of important temple. उन्होंने कई सारी महत्वपूर्ण मंदिरों का निर्माण कराया। The large rock cut temple at Mahabalipuram and the Kailash Nath were built in the eighth century. हमने पढ़ा था रॉक कट टेम्पल के बारे में जो महाबलीपुरम और कैलाशनाथ में बनाया गया था वो चोला साम्राज्य के द्वारा ही बनाया गया था। The Shiva temple of Brihadeeswara Tanjore and the bronze statue of Nataraj are live example of Chola art. और जो शिव मंदिर बनाई गई थी बृहदेश्वर तंजौर में वो, और जो कांस्य की मूर्तियां मिली है नटराज की, वो लाइव एग्जाम्पल है चोला आर्ट के। नटराज का मूर्ति आपने देखा होगा, वो जो है चोला साम्राज्य में ही बनाया गया था उसे। ठीक है, तो आठ क्वेश्चन था, आठ का आंसर मैंने करा दिया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर फोर के बारे में पढ़ेंगे। ओके, इसे आप नोट करके रखिएगा, फेयर इसका जरूर बनाइएगा साफ साफ, क्योंकि देखिए आंसर आपको क्लियर दिख रहा है, आप यही आंसर नोट में लिखेंगे। Okay, thank you.